जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Jai Balaji classes में। दोस्तों आज हम पढ़ने जा रहे हैं जैन धर्म के बारे में। तो दोस्तों जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा है, वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखें। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है हम जैन धर्म को बड़ी ही आसान तरीके से और विस्तृत में पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि जैन धर्म का उदय कब और कैसे हुआ। तो दोस्तों जैन धर्म का जो उदय है छठवीं शताब्दी के पूर्व में हुआ। क्यों हुआ? ब्राह्मणों के बढ़ते जटिल कर्मकांडों की प्रक्रिया के खिलाफ हुआ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आइए देखते हैं जैन धर्म का उदय। तो दोस्तों छठवीं शताब्दी के पूर्व में ब्राह्मणों के बढ़ते जटिल कर्मकांडों की प्रक्रिया के खिलाफ जैन धर्म का उदय हुआ। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों हम बात करें जैन शब्द किससे मिलकर, किस शब्द से मिलकर बना हुआ है। तो दोस्तों जैन शब्द जो है जिनसे, जिन शब्द से बना हुआ है। किस शब्द से बना हुआ है? जिन शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ क्या है दोस्तों? इंद्रियों पर विजय प्राप्त करना। ठीक है दोस्तों, तो जैन शब्द जो है किससे बना हुआ है? जिन शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ क्या है दोस्तों? इंद्रियों पर विजय प्राप्त करना। चलिए इसके बाद देखें दोस्तों कि जैन महात्माओं को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों जैन महात्माओं को क्या कहा जाता है? nirgranth कहा जाता है। क्या कहा जाता है? nirgranth अर्थात बंधन रहित। ठीक, nirgranth शब्द का जो अर्थ है दोस्तों क्या है? बंधन रहित। ठीक, तो जैन महात्माओं को क्या कहा जाता है? nirgranth कहा जाता है। इसके बाद बात करें दोस्तों जैन धर्म के संस्थापकों को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों जैन धर्म के संस्थापकों को thirthankar कहा जाता है। क्या कहा जाता है? thirthankar कहा जाता है। जैन धर्म में कितने thirthankar हुए हैं दोस्तों? 24 thirthankar हुए हैं, जिनको आगे हम पढ़ने वाले हैं। चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों thirthankar शब्द जो है किन दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। तो दोस्तों thirthankar दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, तीर्थ और कर। ठीक है, जिसके अलग अलग अर्थ हैं दोस्तों। आइए देखते हैं हम यहाँ पर। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें तीर्थ शब्द का क्या अर्थ है। तो दोस्तों तीर्थ शब्द का अर्थ उस निमित्त साधन अथवा मार्ग से है जो मनुष्य को संसार रूपी भवसागर से पार उतार दे। ठीक है दोस्तों, तो तीर्थ शब्द का अर्थ उस निमित्त साधन अथवा मार्ग से है जो मनुष्य को संसार रूपी भवसागर से पार उतार दे। इसके बाद बात करें दोस्तों कर शब्द का अर्थ यहाँ पर क्या है। तो दोस्तों कर शब्द का अर्थ यहाँ पर करने वाला या बनाने वाला से है। ठीक है दोस्तों, चलिए इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं जैन धर्म के प्रथम thirthankar की। तो दोस्तों जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन, thirthankar कौन है दोस्तों? rishabhdev है, या इन्हीं को क्या कहा जाता है दोस्तों? aadinath भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा आइए यहाँ पर rishabhdev के बारे में देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें rishabhdev क्या थे? एक राजा थे। इसके बाद बात करें दोस्तों जैन धर्म के संस्थापक कौन है, तो कौन है? rishabhdev है। जैन धर्म के प्रथम thirthankar कौन है दोस्तों? rishabhdev हैं। ठीक, इनका प्रतीक चिन्ह क्या है दोस्तों? वृषभ है। तथा इनका चैत्य वृक्ष क्या है तो दोस्तों इनका चैत्य वृक्ष न्यग्रोध है।
ठीक है दोस्तों, तो आइए देख लेते हैं। rishabhdev जो हैं जैन धर्म के प्रथम thirthankar थे। जैन धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? rishabhdev को माना जाता है। rishabhdev के पिता का क्या नाम था दोस्तों? तो क्या था? नाभिराम था। rishabhdev क्या थे दोस्तों? एक राजा थे। इनका प्रतीक चिन्ह क्या था दोस्तों? वृषभ था। इनका चैत्र वृक्ष क्या था? न्यग्रोध था। ठीक, चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों rishabhdev और aristhnemi का उल्लेख कहां पर मिलता है? तो कहां पर मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। ठीक है, तो ऋग्वेद में किन तीर्थंकरों का उल्लेख मिलता है? तो किनका मिलता है उल्लेख? rishabhdev और aristhnemi का उल्लेख मिलता है। किसमें? ऋग्वेद में। चलिए इसके बाद बात दोस्तों बात करते हैं हम ajitnath के बारे में। तो दोस्तों ajitnath की बात करें तो ये जैन धर्म के कौन से thirthankar थे दोस्तों? दूसरे thirthankar थे। इसके बाद बात करें इनका वर्णन कहाँ पर मिलता है? तो इनका वर्णन कहाँ पर मिलता है दोस्तों? यजुर्वेद में मिलता है। इनका प्रतीक चिन्ह क्या था दोस्तों? तो इनका प्रतीक चिन्ह गज था। तथा इनका चैत्य वृक्ष क्या था? तो इनका चैत्य वृक्ष सप्तपर्ण था। ठीक है, आइए ajitnath के बारे में बात कर लेते हैं। तो जैन धर्म के दूसरे thirthankar कौन थे दोस्तों? ajitnath थे। यजुर्वेद में किसका वर्णन मिलता है? किसका मिलता है? ajitnath का मिलता है। इनका प्रतीक चिन्ह क्या था दोस्तों? तो इनका प्रतीक चिन्ह गज था। तथा इनका चैत्य वृक्ष क्या था दोस्तों? इनका चैत्य वृक्ष सप्तपर्ण था। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों mallinath की। तो दोस्तों जैन धर्म के उन्नीसवें thirthankar कौन थे? तो दोस्तों जैन धर्म के उन्नीसवें thirthankar mallinath थे। ठीक, इसके बाद दोस्तों mallinath के बारे में एक विसंगति है कि कुछ लोग इन्हें स्त्री मानते हैं और कुछ लोग इनको पुरुष मानते हैं। जैसे हम बात करें दोस्तों दिगंबर संप्रदाय इन्हें क्या मानता है? पुरुष मानता है। तथा श्वेतांबर संप्रदाय इन्हें क्या मानता है? स्त्री मानता है। इनका प्रतीक चिन्ह क्या है दोस्तों? कलश है। तथा इनका चैत्य वृक्ष क्या है दोस्तों? ककेली है। ठीक, तो जैन धर्म के उन्नीसवें thirthankar कौन थे दोस्तों? mallinath थे। mallinath स्त्री थे या पुरुष, इसे लेकर विवाद रहा। ठीक, दिगंबर संप्रदाय ने क्या मानता है? पुरुष मानता है। और श्वेतांबर संप्रदाय ने क्या मानता है? स्त्री मानता है। ठीक, इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? कलश है। और इनका चैत्य वृक्ष क्या है दोस्तों? ककेली है। चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों aristhnemi की। ठीक, तो aristhnemi की बात करें दोस्तों तो ये क्या है? जैन धर्म के इक्कीसवें thirthankar हैं। इसके बाद बात करें दोस्तों महाभारत कालीन कौन से thirthankar हैं? तो दोस्तों महाभारत कालीन thirthankar aristhnemi है। इनका चैत्य चैत्य वृक्ष क्या है दोस्तों? धव है। और इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? शंख है। इसके बाद बात करें दोस्तों जैन साहित्य utaradhyansutr में इन्हें क्या माना गया है? तो इन्हें दोस्तों जैन साहित्य utaradhyansutr के माध्यम से माना गया है कि ये कृष्ण के समकालीन थे या कृष्ण के संबंधी थे। ठीक, तो जैन धर्म के इक्कीसवीं thirthankar कौन है दोस्तों? तो कौन है? aristhnemi है। ये महाभारत कालीन थे। इनका प्रतीक चिन्ह क्या था दोस्तों? शंख था। इनका चैत्य वृक्ष क्या था दोस्तों? धव था। ठीक, इसके बाद बात करें दोस्तों जैन साहित्य utaradhyansutr में इन्हें कृष्ण का समकालीन अथवा संबंधी माना जाता है।
चलिए दोस्तों, इसके बाद हम बात करें दोस्तों जैन धर्म के तेईसवें और चौबीसवें thirthankar को क्या माना गया है? तो दोस्तों जैन धर्म के तेईसवें और चौबीसवें thirthankar ऐतिहासिक पुरुष माने जाते हैं। ठीक, चलिए तेईसवें thirthankar कौन थे दोस्तों? तो कौन थे? पार्श्वनाथ थे। ठीक, तो आइए थोड़ा सा पार्श्वनाथ जी के बारे में देख लेते हैं कि जैन धर्म के तेईसवें thirthankar कौन है? पार्श्वनाथ हैं। इनका जन्म कब माना जाता है? तो दोस्तों इनका जन्म महावीर स्वामी से 250 वर्ष पूर्व माना जाता है। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था दोस्तों? तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? वाराणसी में हुआ था। ठीक, चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनके पिता कौन थे? अश्वसेन थे, जो कि कहाँ के राजा थे? काशी के राजा थे। ठीक, <clears throat> चलिए इसके बाद थोड़ी सी बात कर लेते हैं दोस्तों महावीर स्वामी का जन्म जो है कब माना जाता है? तो महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में माना जाता है। कब माना जाता है? पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में माना जाता है। तो पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व से ढाई सौ वर्ष पूर्व किसका जन्म हुआ था? पार्श्वनाथ स्वामी का जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? वाराणसी में हुआ था। इनके पिता कौन है दोस्तों? अश्वसेन है, जो कि कहाँ के राजा हैं? काशी के राजा हैं। इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनकी माता का क्या नाम था? तो इनकी माता का नाम बामा देवी था। इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनकी पत्नी का क्या नाम था? तो इनकी पत्नी का नाम प्रभावती था, जो कि किस देश की राजकुमारी थी? तो दोस्तों प्रभावती जो थी कुश स्थल देश की राजकुमारी थी। इसके बाद बात करें जो पार्श्वनाथ थे किस वंश के थे? तो पार्श्वनाथ जो थे इक्ष्वाकु वंशीय क्षत्रिय थे। ठीक, इसके बाद हम बात करें दोस्तों इन्होंने जो है गृह त्याग कब किया था? तो दोस्तों इन्होंने 30 वर्ष की आयु में गृह त्याग किया था। इसके बाद हम बात करें दोस्तों पार्श्वनाथस्वामी ने कहाँ पर तपस्या की थी? तो दोस्तों पार्श्वनाथस्वामी ने smmet parwat पर तपस्या की थी। और तपस्या के कौन से दिन इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो दोस्तों तपस्या के चौरासीवें दिन इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसके बाद हम बात करें इन्होंने एक संप्रदाय की स्थापना की थी, वो संप्रदाय कौन सा था दोस्तों? nirgranth संप्रदाय था। ठीक, इसके बाद हम बात करें दोस्तों इन्होंने शिक्षाएं दी हैं, वो चार शिक्षाएं कौन कौन सी हैं दोस्तों? सत्य, ahinsha, aprigrh और अस्तेय। ये चार शिक्षाएं किसने दी हैं दोस्तों? पार्श्वनाथस्वामी ने दी हैं। इसमें दोस्तों आगे चल के महावीर स्वामी क्या जोड़ देंगे? ब्रह्मचर्य और जोड़ देंगे, जिससे पंचव्रत कहे जाने लगती हैं। ठीक है, इन चार शिक्षाओं में एक पांचवी शिक्षा कौन जोड़ देते हैं दोस्तों? महावीर स्वामी जोड़ देते हैं ब्रह्मचर्य, जिसके कारण इनको क्या बोला जाता है? पंचव्रत बोला जाता है। ठीक, इसके बाद हम बात करें दोस्तों इन चारों को क्या कहते हैं? इन चारों को चतुर्थी भी कहते हैं, या, या ये चारों चतुर्थी भी कहलाती हैं। ठीक, तो ये चार शिक्षाएं किसने दी हैं? पार्श्वनाथस्वामी ने दी हैं। चलिए इसके बाद हम बात करें पार्श्वनाथस्वामी के अनुयायी क्या कहलाए? तो पार्श्वनाथस्वामी के अनुयायी nirgranth कहलाते थे।
ठीक, तो पार्श्वनाथ के अनुयायी nirgranth अर्थात बंधन रहित कहलाते थे। इसके बाद बात करें दोस्तों महावीर स्वामी के माता पिता भी किस संप्रदाय के अनुयायी थे? तो दोस्तों महावीर स्वामी के माता पिता भी nirgranth संप्रदाय के अनुयायी थे। ठीक, इसके बाद हम बात करें दोस्तों पार्श्वनाथस्वामी ने तप, तपस्या कहाँ पर की थी? smmet parwat पर की थी, जिसे क्या माना जाता है? सिद्ध क्षेत्र माना जाता है। ठीक, तो पार्श्वनाथस्वामी को तपस्या के चौरासीवें दिन smmet parwat पर ज्ञान प्राप्त हुआ। इसे जैन सिद्ध क्षेत्र भी माना जाता है। ठीक, चलिए इसके बाद थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं पार्श्वनाथस्वामी जी के बारे में कि जैन ग्रंथों में पार्श्वनाथस्वामी को पुरुषाधिनियम कहा गया है। इन्होंने जो है महिलाओं को भी धर्म में प्रवेश दिया था। चलिए ये हो गया पार्श्वनाथस्वामी जी के बारे में। इसके बाद दोस्तों महावीर स्वामी की बात करें तो जैन धर्म के चौबीसवें या अंतिम thirthankar कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? महावीर स्वामी थे। ठीक, इसके बाद बात करें दोस्तों जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? महावीर स्वामी को माना जाता है। ठीक, तो जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे? महावीर स्वामी थे। जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम thirthankar कौन थे? महावीर स्वामी थे। चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों इनका जन्म कब माना जाता है? तो दोस्तों महावीर स्वामी का जन्म जो है पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में माना जाता है। इनका जन्म स्थान कौन सा है दोस्तों? तो इनका जन्म स्थान कुंडग्राम है, जो कि कहाँ पर है? था वैशाली में था। वैशाली के कुंडग्राम में पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में किसका जन्म हुआ? महावीर स्वामी का जन्म हुआ। इनके पिता कौन थे? तो इनके पिता थे sidharth, जो कि बज्जी संघ महाजनपद के कुंडग्राम के ज्ञातक कुल के प्रधान थे। ठीक, चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनकी माता का नाम क्या था? तो दोस्तों इनकी माता का क्या नाम था? trishila था, जो कि वैशाली के लिच्छवी वंश के शासक चेटक की बहन थी। और इनका दूसरा नाम भी मिलता है, तो इनका दूसरा नाम क्या है दोस्तों? विदेह दत्ता है। ठीक, इनका दूसरा नाम क्या मिलता है? विदेह दत्ता मिलता है। चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनके बचपन का नाम क्या था? तो इनके बचपन का नाम दोस्तों vardman था। इसके बाद हम बात करें दोस्तों महावीर स्वामी का विवाह किससे हुआ? तो महावीर स्वामी का विवाह दोस्तों ysoda से हुआ, जो कि क्या थी? कुंडीय गोत्र की कन्या थी। चलिए, जिनसे इनको एक पुत्री की प्राप्ति होती जिसका नाम क्या था दोस्तों? अनुजा प्रियदर्शना। ठीक, तो महावीर स्वामी की पुत्री का नाम क्या था? तो क्या था? अनुजा प्रियदर्शना, जिनका विवाह किससे होता है? jamali से होता है। किससे होता है दोस्तों? jamali से होता है, जो कि किसके दामाद हो होते हैं? महावीर स्वामी के दामाद होते हैं। <clears throat> इसके बाद बात करें दोस्तों महावीर स्वामी का जो प्रतीक चिन्ह था वो क्या था? सिंह था। क्या था? सिंह था।
चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों mahaveer स्वामी ने कितने वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया और किसकी आज्ञा से किया। ठीक है, तो आइए बात करते हैं गृह त्याग की। तो दोस्तों mahaveer स्वामी ने पिता की मृत्यु के बाद राजा बने बड़े भाई, अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर 30 वर्ष की आयु में गृह त्याग किया। चलिए इसके बाद इनकी, इनको ज्ञान की प्राप्ति कब हुई? तो दोस्तों mahaveer स्वामी को 12 वर्षों की कठिन तपस्या के पश्चात जुम्बिक ग्राम में ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक है, तो 12 वर्षों की कठिन तपस्या के बाद बिहार में जुम्बिक ग्राम के निकट ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे mahaveer स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन बन जाते हैं दोस्तों कि mahaveer स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति किस ग्राम में हुई? तो किस ग्राम में हुई? जुम्बिक ग्राम में हुई। किस नदी के तट पर हुई? ऋजुपालिका नदी के तट पर हुई। किस वृक्ष के नीचे हुई? साल वृक्ष के नीचे हुई। ठीक है, इसके बाद हम बात करें दोस्तों mahaveer स्वामी ने अपना पहला उपदेश कब और कहां पर दिया? तो दोस्तों mahaveer स्वामी ने ज्ञान प्राप्ति के पश्चात अपना पहला उपदेश राजगृह में बराकर नदी के तट पर विपुलांचल की पहाड़ी पर दिया। ठीक है, तो mahaveer स्वामी ने ज्ञान प्राप्ति के बाद अपना पहला उपदेश राजगृह में बराकर नदी के तट पर विपुलांचल की पहाड़ी पर दिया था। ठीक है दोस्तों, चलिए <clears throat> इसके बाद हम बात करें दोस्तों ज्ञान प्राप्ति के पश्चात mahaveer स्वामी को क्या क्या कहा गया या ज्ञान प्राप्ति के पश्चात mahaveer स्वामी क्या कहलाए। ठीक, तो दोस्तों ज्ञान प्राप्ति के पश्चात mahaveer स्वामी jin, kevlin, arhat और महावीर कहलाए। ठीक, तो ज्ञान प्राप्ति के बाद ए jin अर्थात इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने वाले, kevlin अर्थात पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति करने वाले, arhat अर्थात योग्य और महावीर अर्थात पराक्रमी कहलाए। ठीक, चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों mahaveer स्वामी ने अपने धर्म का प्रचार किस भाषा में किया? तो किस भाषा में किया? prakrat भाषा में किया। ठीक है, तो prakrat भाषा में mahaveer स्वामी ने अपने धर्म का प्रचार किया। इसके बाद हम बात करें दोस्तों mahaveer स्वामी के प्रथम शिष्य कौन थे? तो दोस्तों mahaveer स्वामी के प्रथम शिष्य उनके दामाद jamali थे। चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों mahaveer स्वामी की प्रथम शिष्या कौन बनी? तो दोस्तों mahaveer स्वामी की प्रथम दो शिष्या थी, एक थी चेलना, दूसरी थी चंदना। चेलना जो थी दोस्तों लिच्छवी राज चेटक की पुत्री थी और चंदना जो थी दोस्तों चंपा नरेश दधिवाहन की पुत्री थी। चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों mahaveer स्वामी के प्रधान शिष्यों को क्या कहा जाता था? गणधर कहा जाता था, जिनकी संख्या कितनी थी दोस्तों? ग्यारह थी। तो दोस्तों ग्यारह गणधर कौन थे? तो mahaveer स्वामी के प्रधान शिष्यों की संख्या ग्यारह है, जिन्हें क्या कहा जाता था? गणधर कहा जाता था। ठीक, ग्यारह गणधर दोस्तों इस प्रकार हैं: indrbhuti, अग्निभूति, वायुभूति, व्यक्त, sudharman, मंडित, मौर्यपुत्र, अंकपति, अचल भ्राता, मोतार्य और प्रभास, एक ग्यारह गणधर थे किसके? महावीर स्वामी के। चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों इन ग्यारह गणधर में से indrbhuti और sudharman के अलावा शेष गणधर की जो मृत्यु है महावीर स्वामी के जीवन काल में हो गई थी। ठीक, अर्थात दोस्तों महावीर स्वामी की मृत्यु के पश्चात केवल कौन कौन बचता है? ग्यारह गणधर में से indrbhuti और sudharman बचते हैं, बाकी सभी की जो मृत्यु है दोस्तों महावीर स्वामी के जीवन काल में ही हो गई थी। ठीक, महावीर स्वामी ने जैन धर्म का प्रचार प्रसार कितने वर्षों तक किया? तो महावीर स्वामी ने दोस्तों तीस वर्षों तक जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया। इसके बाद बात करें दोस्तों महावीर स्वामी की मृत्यु जो है कहाँ पर हुई? तो कहाँ पर हुई? राजगृह में हुई, राजगृह के pawapri में हुई। कितने वर्ष की अवस्था में हुई? बहत्तर वर्ष की अवस्था में हुई। किस राजा के महल में हुई? तो mallraja sastipal के महल में, महल में हुई। ठीक, तो दोस्तों महावीर स्वामी की जो मृत्यु है कहाँ पर हुई? राजगृह के निकट pawapri में बहत्तर वर्ष की आयु में mallraja sastipal के महल में पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में हुई। ठीक है दोस्तों, चलिए इसके बाद हम बात करें दोस्तों महावीर स्वामी के मरणोपरांत जैन संघ का अध्यक्ष कौन बना? तो कौन बना? sudharman बना। ठीक है, तो sudharman जो है महावीर स्वामी के मरणोपरांत जैन संघ का अध्यक्ष बना। इसके बाद बात करें दोस्तों sudharman की मृत्यु के पश्चात चवालीस वर्षों तक जैन संघ का अध्यक्ष कौन रहा? तो कौन रहा दोस्तों? jambu रहा। तो दोस्तों jambu की बात करें, sudharman की मृत्यु के बाद चवालीस वर्षों तक जैन संघ का अध्यक्ष रहा। ठीक, इसके बाद बात करें दोस्तों जैन धर्म की शिक्षाओं में सत्य, अहिंसा, अस्तेय और aprigrh किससे संबंधित हैं? तो किससे संबंधित हैं दोस्तों? पार्श्वनाथ से संबंधित हैं, जिसमें दोस्तों महावीर स्वामी ने क्या जोड़ दिया? ब्रह्मचर्य जोड़ दिया। ठीक, चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों महावीर स्वामी ने इसमें इन शिक्षाओं में क्या जोड़ दिया? ब्रह्मचर्य को और जोड़ दिया। अतः महावीर स्वामी ने जो है पंचव्रत व्याख्या को मान्यता दी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसके बाद हम बात करें पूर्व। पूर्व क्या है दोस्तों? एक पुस्तक है जिसमें महावीर स्वामी के धार्मिक उपदेशों का संकलन किया गया है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो है दोस्तों जैन धर्म के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों यदि आपको हमारे पढ़ाने का तरीका, तरीका अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें।